Hello students, so I again welcome you back on our channel that is Quick to Learn. और हम लोग चैप्टर 26 को कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसमें कि आज हम अपनी एक्सरसाइज 26 ए के कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। एंड आई होप आप लोगों ने जो क्वेश्चंस हैं वो सारे अटेम्प्ट कर लिए होंगे और होपफुली एक्सरसाइज आपकी फिनिश भी होगी होगी। लेकिन कुछ बच्चों को अगर उसमें प्रॉब्लम आ रही है तो वो आप अपने कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं। आप लोग बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी प्लेलिस्ट जो होती है वीडियो की, जो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट है, उस प्लेलिस्ट में ज़रूर जाइए और प्लेलिस्ट के अंदर अपने जो रिक्वायर्ड सब्जेक्ट्स हैं उनके आप अपने वीडियोस को देख सकते हैं, जो कि प्रॉपर एक सिंक्रोनाइजेशन के अंदर लेक्चर वाइज अवेलेबल है आप लोगों के लिए। जिनको पता नहीं है उनको बताया जा रहा है, ठीक है। तो चलिए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं आज का। आज हम अपनी एक्सरसाइज 26 ए के क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहे हैं और इसमें जो भी प्रॉब्लम है अगर आपको, तो आप उसको हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन जो है इसके अंदर दिया है, for each of the equation given below name the dependent and independentvariable. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और basic concept के ऊपर बेस्ड है और इसके अंदर आपको फोर पार्ट्स दिए हुए हैं। इसके अंदर आप क्या ऑब्जर्व करना है आपको, जो भी इक्वेशन गिवन है हमें, उस इक्वेशन में एक दो वेरिएबल आपको नजर आ रहे हैं क्वेश्चन के अंदर, तो हमें देखना है कि कौन सा वेरिएबल किस वेरिएबल के टर्म्स में एक्सप्रेस्ड है। जैसे कि फर्स्ट पार्ट को अगर हम देखें तो यहाँ पे साफ नजर आ रहा है कि जो y है वो in terms of x expressed है, मतलब y की value four by three x minus seven दी हुई है। तो यहाँ से हमें इजीली पता लग जाता है कि जो x है वो independentvariable है और y dependent है x के ऊपर। ये जो y है वो x के ऊपर डिपेंड करता है, तो जो y है वो हमारा यहाँ पे dependentvariable बन जाएगा और x जो है वो independentvariable हो जाएगा। इसी तरीके से आप अपने सेकंड और थर्ड पार्ट में देख रहे होंगे कि जो x है वो dependentvariable है और y क्या है, इंडिपेंडेंट है। एंड सिमिलरली फोर्थ पार्ट में y dependent है और x independentvariable है। तो ये हमें पता लग जाता है इक्वेशन देख के, जिसको हम पहले से ही डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर टू, इसमें लिखा है plot the following points on the same graph paper. आपको एक ही ग्राफ पेपर में सारे points को plot करना है। तो सबसे पहली जो चीज आपको करनी है वो ये देखना है कि जितने भी points हैं वो कौन से quadrant में लाई कर रहे हैं। सबसे पहला काम ये है कि पॉइंट को देखते ही हमें पता लग जाता है कि वो कौन से quadrant में लाई करेगा। तो अगर हम फर्स्ट पार्ट को देखें तो फर्स्ट पार्ट में जो पॉइंट है वो हमारा फर्स्ट quadrant में लाई करेगा। उसका रीजन क्या है कि यहाँ पर एब्सिस और ऑर्डिनेट दोनों के साइन पॉजिटिव है। इसी तरीके से हम बाकी सारे points को पता लगा सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल फोर्थ पॉइंट है और फोर्थ पॉइंट के अंदर आपको दे रखा है जीरो कॉमा माइनस फोर। तो जीरो कॉमा माइनस फोर ये बताता है कि जीरो का मतलब है कि एक्स एक्सिस बन गई, क्योंकि हमारा जो एब्सिस है वो जीरो बन गया, तो फर्स्ट एलिमेंट जो है वो जीरो हो गया, तो इसका मतलब एक्स एक्सिस हो गई। उसके बाद माइनस फोर लिखा हुआ है, तो ये माइनस फोर बताता है कि हमें वाई एक्सिस पर नेगेटिव साइड में फोर को plot करना है। तो इसका मतलब ये वाला जो पॉइंट है ये वाई एक्सिस के ऊपर लाई करेगा। तो ये हमें क्वेश्चन में जो भी पॉइंट दिया हुआ है उसको देखते ही पता लग जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर हम फिफ्थ पार्ट को देखें तो उसमें लिखा है थ्री कॉमा माइनस टू। अब थ्री कॉमा माइनस टू का मतलब क्या हुआ कि x पॉजिटिव है और y नेगेटिव है। तो आप सब जानते हो कि जो हमारा quadrant सिस्टम है, अब देखिए मैं इसमें ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर हमारे जो Cartesianplane होता है उसमें एक्स एक्सिस वाई एक्सिस को अगर हम शो करें तो जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है उसमें प्लस प्लस के साइन लाई करते हैं, क्योंकि दोनों यहाँ पर पॉजिटिव एलिमेंट हैं एक्स और वाई के, तो यहाँ पर फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे जो points हैं वो सारे पॉजिटिव होंगे। सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स नेगेटिव और वाई पॉजिटिव होगा, तो यहाँ पे माइनस प्लस नजर आएगा। थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है और ये फोर्थ है। मैंने आप सबको बताया था कि डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज होती है हमेशा, ठीक है। तो थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर आप देख रहे होंगे कि एक्स नेगेटिव है और वाई भी नेगेटिव है, क्योंकि ये जो डायरेक्शन है इसको एक्स डैश वाई डैश बोला जाता है। और फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर हम देख रहे हैं एक्स पॉजिटिव है और वाई नेगेटिव है। तो ये चीज हमारे दिमाग के अंदर पहले से ही फिट होनी चाहिए, अदरवाइज इसको ड्रॉ भी कर सकते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे जो फिफ्थ पार्ट हम डिस्कस कर रहे थे उसमें जो एक्स COORDINATE है वो कैसा था, थ्री पॉजिटिव था और वाई नेगेटिव था। तो पॉजिटिव कॉमा नेगेटिव आपको नजर आ रहा है, ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट होगा। और इनको points को plot करना आप जानते ही हैं। तो इस तरीके से हमारा जो क्वेश्चन नंबर टू है इसमें हर एक पार्ट को हम एक ही ग्राफ पेपर में plot कर सकते हैं। अब चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं। इसमें लिखा है find the values of x and y. X और वाई की वैल्यू निकालनी है और हमारा जो ordered pair है, मतलब जो COORDINATE है वो बराबर है, इक्वल है। तो इक्वलिटी ऑफ ordered pair में हमने क्या सीखा था कि कॉरस्पॉन्डिंग जो एलिमेंट्स हैं वो बराबर होते हैं। मतलब फर्स्ट पार्ट में अगर हम देखें जो x माइनस वन हमें दिखाई दे रहा है वो फोर के इक्वल होगा, क्योंकि जो x COORDINATE है एब्सिसा वो दोनों तरफ इक्वल हो जाएंगे। तो यहां से आप लोग अगर इसको देखें ध्यान से तो x minus one is equal to four हो जाएगा, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से फाइव आ जाएगी। इस तरीके से करना है जिसको कि सबने कर ही लिया होगा। सेकंड क्वाड्रेंट है y प्लस थ्री, अब y प्लस थ्री फोर के इक्वल होगा क्योंकि y प्लस थ्री हमारा y COORDINATE है और y COORDINATE y COORDINATE के इक्वल होगा। तो यहाँ से y प्लस थ्री की वैल्यू फोर के इक्वल कर दे अगर, तो y की वैल्यू यहाँ से वन आ जाती है। तो जो हमारा फर्स्ट पार्ट है उसका जो आंसर निकल के आया उसमें x की वैल्यू फाइव और y की वैल्यू वन होगी। इस तरीके से हम लोग अपने जो थर्ड क्वेश्चन है इसके बाकी के पार्ट्स को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये कम मार्क्स में आपसे पूछ सकते हैं एग्जाम के अंदर। चलिए अब हम अपने क्वेश्चन नंबर फोर को डिस्कस करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर एक ग्राफ बना हुआ है पहले से ही, उस ग्राफ के अंदर points जो है उनकी पोजीशन को plot किया हुआ है। आपको कंडीशन दी हुई है, उस कंडीशन के अकॉर्डिंग बताना है कि कौन सा पॉइंट सेटिस्फाई करेगा। तो फर्स्ट वाले पार्ट में लिखा है the abscissa is two. Abscissa two होने का मतलब क्या है? एब्सिसा टू होने का मतलब है कि x की वैल्यू टू है। तो आप अपने ग्राफ में देखिए जो बना हुआ है इसके अंदर x की वैल्यू टू कहां पर है, तो हमें साफ नजर आ रहा है x की वैल्यू टू यहां पर है, इस जगह पर। तो ये जो x की वैल्यू टू वाली लाइन है, इस लाइन को हम कंसीडर करेंगे। मतलब ये जो लाइन मैं रेड कलर से ड्रॉ करके दिखा रहा हूं आपको, ये लाइन हम टू वाली ड्रॉ कर लेंगे, x इक्वल टू टू वाली लाइन को हम ऐसे करके पूरा कंप्लीटली ड्रॉ कर लेंगे। तो ये जो line x इक्वल टू टू वाली है, इस पे जो पॉइंट लाई करेंगे उसमें x एब्सिसा क्या है, टू माना जाएगा। तो यहाँ पे हमें साफ नजर आ रहा है कि एक तो a पॉइंट है जहां पर हमें ये लाइन इंटरसेक्ट करके मिल रही है और इस लाइन पे दूसरा पॉइंट डी लाई कर रहा है। तो इसका मतलब ए और डी वो पॉइंट है जिनका एब्सिसा टू है। अब हम ए पॉइंट के अंदर ये देख पाए, समझ पाए कि एक्स की वैल्यू टू बन गई है। ऐसे डी पॉइंट पे एक्स की वैल्यू टू बन गई है। अब हमें क्या करना है? अब हमें y की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तब वो पॉइंट के कोऑर्डिनेट पूरे हो जाएँगे। तो हमें करना क्या पड़ेगा? अब मैं देखो ग्रीन कलर से दिखाऊँगा आपको। जो ए पॉइंट है, वहाँ से वाई एक्सिस के ऊपर ड्रॉप करेंगे एक परपेंडिकुलर। जब हम वाई पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे तो आपको नज़र आ रहा होगा कि ये टू पे कट कर रहा है वाई एक्सिस को, टू पॉइंट। तो ए पॉइंट का जो ऑर्डिनेट है वो टू बन जाएगा। इसी तरीके से डी पॉइंट से जब ड्रॉप करेंगे परपेंडिकुलर तो ये वाई डैश मतलब वाई की नेगेटिव साइड पर माइनस फोर पे कट कर रहा है। तो डी पॉइंट का जो ऑर्डिनेट हो जाएगा वो माइनस फोर हो जाएगा। इसका मतलब जो हमारा फ़र्स्ट पार्ट था, उसका आंसर जो होगा वो होगा कि जब एब्सिसा टू है तो हमें पॉइंट मिलेगा ए जिसके कोऑर्डिनेट टू कॉमा टू होंगे, और एक पॉइंट मिलेगा हमें फ़र्स्ट कंडीशन में डी जिसके कोऑर्डिनेट बन गए टू कॉमा माइनस फोर। इस तरीके से हम बाकी सारे जो पार्ट है उनको भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पर सिक्स्थ पार्ट देख रहे हैं, सिक्स्थ पार्ट के अंदर क्या लिखा है, the abscissa the abscissa is equal to the ordinate. क्या कहने का मतलब है यहाँ पे कि एब्सिसा मतलब एक्स, ऑर्डिनेट मतलब वाई, तो एक्स की वैल्यू वाई के इक्वल कहाँ पर है ये हमें बतानी है। तो एक्स की वैल्यू वाई के इक्वल पता लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जितने भी points हैं उन सारे points के एक्स और वाई को plot करके ये देखना है कि वो इक्वल है कि नहीं। तो हम इजीली यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो हमने अभी ए पॉइंट फाइंड आउट किया था, देखो वहां पर टू कॉमा टू था, तो इसका मतलब इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाला ए पॉइंट तो निकल के आ ही गया हमारे पास। मतलब एक आंसर मैं बता रहा हूं आप लोगों को कि टू कॉमा टू में टू और टू बराबर है। इसी तरीके से जो बाकी points हैं उनके अंदर भी चेक करेंगे। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारा ये कैपिटल I है, इसको भी हम समझ लेते हैं। देखो जो कैपिटल I पॉइंट है इसके अंदर भी हमें वो चीज दिखाई दे रही है। तो कैपिटल I पॉइंट को अगर हम ध्यान से देखें तो वो दो लाइनों का इंटरसेक्शन नजर आ रहा है हमें, और इसके कोऑर्डिनेट हमें साफ नजर आ रहे हैं फोर कॉमा फोर है। तो यहाँ पर सेटिस्फाई करने वाला जो दूसरी कंडीशन हो गई इस क्वेश्चन के लिए वो कैपिटल I four comma four भी बन सकता है। इस तरीके से हम बाकी सारे पार्ट्स के अंदर पता लगाएंगे। मैंने आपको सिर्फ एक हिंट दिया है कि क्वेश्चन को किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। चलिए अब हम अपने क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। फाइव क्वेश्चन में है ट्रू फॉल्स समझाना है हमें। कभी कभी क्या होता है कि जो ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चन है उसमें रीजंस भी पूछ ले जाते हैं कि क्या रीजन है। तो हम फर्स्ट पार्ट देखते हैं, इसमें लिखा है the ordinate of a point is x coordinate. आप अच्छी तरह जानते हैं कि जो इस चैप्टर का कंसेप्ट है उसके अंदर अगर कोई भी पॉइंट एक्स कॉमा वाई लिखा हुआ है तो उसमें जो फर्स्ट कोऑर्डिनेट है, जो फर्स्ट कंपोनेंट है, उसको हम एब्सिसा बोलते हैं और सेकंड कंपोनेंट को ऑर्डिनेट बोलते हैं। यहाँ पे लिखा है कि जो ऑर्डिनेट है क्या वो एक्स कोऑर्डिनेट होगा, तो हम बोलेंगे ये स्टेटमेंट फॉल्स है, क्योंकि जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो एब्सिसा कहलाया जाता है।
तो हमें अगर बेसिक चीज पता है तो हम आराम से सारे क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हैं और रीजन भी दे सकते हैं। इसमें सेकंड है the origin is in the first quadrant. अब आप जानते हो कि ओरिजिन जो है वो किसी क्वाड्रेंट में लाई नहीं करता, क्योंकि that is origin is the point of intersection of X axis and Y axis. तो ओरिजिन जो है वो एक ऐसा पॉइंट है जो कि एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के इंटरसेक्शन में लाई करता है। तो इसीलिए, और हम ये भी कह सकते हैं कि वो सारे quadrants के अंदर है, तो हम उसको ये नहीं बोलेंगे कि फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर पर्टिकुलरली लाई करेगा। तो ओरिजिन जो है वो हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई नहीं करता है। तो जो सेकंड पार्ट है उसका आंसर भी क्या होगा, फॉल्स होगा। फर्स्ट वाले का भी आंसर क्या था, फॉल्स था। रीजन पता होना चाहिए, रीजन बहुत जरूरी है। थर्ड है, क्योंकि मैथमेटिक्स क्या है, रीजनिंग डेवलप करती है, तो रीजनिंग एबिलिटी आपके अंदर अपने आप ही आ जाएगी। थर्ड पॉइंट है the Y axis is the vertical number line. Y axis is the vertical number line. आपको अच्छी तरह से पता है कि जो हमारी कोऑर्डिनेट एक्सिस होती हैं, कोऑर्डिनेट एक्सिस के अंदर हम अगर देखें ध्यान से, ऊपर जो फिगर है उसी में देख लो, एक्स एक्सिस नंबर लाइन है हॉरिजॉन्टल, और जो वाई एक्सिस हम देख रहे हैं वो हमारी नंबर लाइन है वर्टिकल। वर्टिकल का मतलब होता है जो कि परपेंडिकुलर होती है हॉरिजॉन्टल के ऊपर। वर्टिकल का मतलब है जो कि हमारी हॉरिजॉन्टल जो, अ, अ, जनरली होता क्या है, जो अर्थ है हमारी उसको हम हॉरिजॉन्टल मान रहे हैं। तो एक्स एक्सिस जो है वो अर्थ के पैरेलल है, तो एक्स एक्सिस हॉरिजॉन्टल हो गई, और जो चीज अर्थ के ऊपर परपेंडिकुलर है उसको बोलेंगे वर्टिकल। तो नेचुरल सी बात है वाई एक्सिस जो है हमारी वर्टिकल होगी। तो यहाँ पे ये जो फोर्थ पॉइंट लिखा हुआ है, every point is लोके, सॉरी फिफ्थ थर्ड पॉइंट है, the Y axis is the vertical number line, ये वाली बात हमें ट्रू मिलती है। अब हम अपने फोर्थ पार्ट को देखते हैं। फोर्थ पार्ट में क्या लिखा हुआ है, every point is located in one of the four quadrants. अब देखो इस बात को समझना ध्यान से, यहां लिखा हुआ है every point is located in one of the four quadrants. आप ध्यान से देखिए कि कुछ ऐसे पॉइंट्स भी होते हैं जो कि एक्सिस के ऊपर लाई करते हैं, या तो एक्स एक्सिस पे लाई करेंगे या वाई एक्सिस पे लाई करेंगे। तो इसका मतलब ये हो गया कि जितने भी पॉइंट्स हैं वो नो डाउट quadrants के अंदर लाई करते हैं। फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर भी हो सकते हैं, सेकंड के अंदर भी हो सकते हैं, थर्ड के अंदर भी हो सकते हैं, फोर्थ के अंदर भी हो सकते हैं, लेकिन एक्सिस पर भी हो सकते हैं, है ना। तो यहाँ लिखा है every point is located in one of the four quadrants का मतलब है कि यहाँ पर क्वाड्रेंट के अलावा भी हमारे पॉइंट एक्सिस के ऊपर भी लाई कर सकते हैं। तो ये जो कंडीशन हमें नजर आ रही है वो यहाँ पे फॉल्स हो जाती है, क्योंकि जो पॉइंट एक्सिस के ऊपर है उनको यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया है। चलिए अब आता है नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट पार्ट है if the ordinate of the point is equal to its abscissa the point lies either in the first quadrant और इन द सेकंड क्वाड्रेंट। इस बात को समझना है, देखो ध्यान से। यहाँ पर राइट साइड में मैं फिगर बना के समझा देता हूँ आपको। अगर हम अपनी कोऑर्डिनेट एक्सिस को ड्रॉ कर लें, ये हमारी कोऑर्डिनेट एक्सिस हैं दोनों, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। अब आप अच्छी तरह जानते हैं कि इन कोऑर्डिनेट एक्सिस के अंदर जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है उसके अंदर प्लस प्लस मतलब पॉजिटिव पॉजिटिव एक्स और वाई की वैल्यू होती है। सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर एक्स नेगेटिव होता है और वाई पॉजिटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर एक्स नेगेटिव होता है और वाई भी नेगेटिव होता है। और फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर हमारा एक्स पॉजिटिव होता है और वाई नेगेटिव होता है। अब देखो क्या बोला गया है इसके अंदर, इस क्वेश्चन में ये बोला गया है कि अगर ऑर्डिनेट, किसी भी पॉइंट का जो ऑर्डिनेट है वो एब्सिसा के इक्वल हो जाए, मतलब क्या कहना चाह रहे हैं, एक्स की वैल्यू वाई के बराबर हो जाए, तो बताओ कि वो पॉइंट कहाँ पे लाई करेगा। तो आप इजीली देख पा रहे हैं कि एक्स की वैल्यू अगर वाई के बराबर हो गई तो एक्स का साइन वाई का साइन सेम हो गया। तो आप देखो कि दोनों साइन सेम कहाँ पर हैं, तो हमें साफ नजर आ रहा है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर प्लस प्लस है और थर्ड क्वाड्रेंट में माइनस माइनस है। तो इसका मतलब जो हमारा पॉइंट होगा वो फर्स्ट या थर्ड में लाई करेगा, और यहाँ लिखा हुआ है कि वो पॉइंट फर्स्ट या सेकंड में लाई कर रहा है। इसका मतलब ये जो कंडीशन है ये फॉल्स हो जाती है, तो हमें वो इजीली पता लग सकता है, ठीक है। सिक्स्थ पॉइंट है the origin zero zero lies on X axis. तो आप साफ देख पा रहे हैं कि जो ओरिजिन है वो हमारा एक्स एक्सिस वाई एक्सिस दोनों पे लाई करता है, तो ये जो कंडीशन है ये ट्रू हो जाती है। सेवेंथ पार्ट में लिखा है the point A comma B lies on Y axis if B is equal to zero. आप अच्छी तरह जानते हो कि किसी भी पॉइंट के लिए अगर वाई की वैल्यू जीरो हो जाए और एक्स की वैल्यू नॉन जीरो क्वांटिटी अगर कोई, तो वो पॉइंट एक्स एक्सिस पे लाई करेगा, वो पॉइंट वाई एक्स पे लाई नहीं करेगा। इसीलिए ये स्टेटमेंट क्या हो जाती है हमारी, फॉल्स हो जाती है। तो इस तरीके से ट्रू फॉल्स वाली जो कंडीशंस हैं जितनी भी हैं उनके रीजंस आपको जरूर पता होने चाहिए। चलिए अब हम अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स को समझते हैं। In each of the following find the coordinates of the point whose abscissa is the solution of the first equation and the ordinate is the solution of second equation. तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, जैसा कि हमने एग्जांपल में भी देखा था कि हमें अगर एक पॉइंट को फाइंड आउट करना है तो उस पॉइंट के लिए हमें एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट चाहिए होंगे। तो वो कह रहे हैं कि जो फर्स्ट इक्वेशन है उसको सॉल्व करके एक्स की वैल्यू मिलेगी और सेकंड जो इक्वेशन है क्वेश्चन में दी हुई है हर एक पार्ट में उसको सॉल्व करके वाई की वैल्यू मिलेगी। तो फॉर एग्जांपल हम इसका सेकंड पार्ट लेते हैं। तो सेकंड पार्ट में जो फर्स्ट इक्वेशन है उसके अंदर वेरिएबल ए है, देखो ध्यान से सारे बच्चे, और जो सेकंड इक्वेशन है उसमें वेरिएबल बी है। तो इसके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कहने का मतलब ये है कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में जो सेकंड पार्ट है उसके अंदर x की वैल्यू निकालने के लिए a की वैल्यू निकालनी पड़ेगी और y की वैल्यू निकालने के लिए b की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो इस पार्ट को हम लोग सॉल्व करके देखते हैं किस तरीके से इसका आंसर आएगा। तो ये पार्ट हमने देखो यहाँ पे सॉल्व करके समझाया है। सिक्स जो पार्ट, सिक्स का सेकंड पार्ट है, क्वेश्चन सिक्स का जो हमारा सेकंड पार्ट है इसको हम देख रहे हैं यहाँ पे। तो हमने क्या किया, सबसे पहले फर्स्ट इक्वेशन ली। फर्स्ट इक्वेशन है two A by three minus one is equal to A by two. तो हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे। अब सिंप्लीफाई करने का मतलब है वेरिएबल की वैल्यू निकालना। तो वेरिएबल्स एक साइड में ले जाएंगे, कांस्टेंट को दूसरी साइड में ले जाएंगे। तो टू ए बाई थ्री हमने यहीं रखा, ए बाई टू जो है इसको हमने लेफ्ट में ट्रांसपोज किया तो माइनस ए बाई टू हो जाएगा और माइनस वन को राइट में ले जाएंगे तो प्लस वन हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे एलसीएम आ गया सिक्स और इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो four A minus three A बन गया, that is equal to one, और four A minus three A A होता है, divide by six is equal to one. अब सिक्स को जो हम मल्टीप्लाई करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई वन के साथ, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा ए की वैल्यू सिक्स। तो ए की वैल्यू सिक्स होने से इसका मतलब एक्स की वैल्यू हमें मिल गई।
अब हम सेकंड इक्वेशन कंसीडर करते हैं, वो है 15 minus four b upon seven is equal to two b minus one upon three. अब इसको सॉल्व करना है, नेचुरल सी बात है कि यहाँ पे बी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो आप देखो एल्जेब्रिकल अप्रोच आपको सही आनी चाहिए, कैलकुलेशन मिस्टेक बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। नॉर्मली बच्चे कैलकुलेशन मिस्टेक करते हैं, कंसेप्ट मालूम होता है, बस हमें कैलकुलेशन पार्ट पर थोड़ा स्ट्रांग होना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो थ्री को और सेवन को क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे यहाँ पे, तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन जब होगा तो थ्री से हमारी लेफ्ट साइड की न्यूमरेटर मल्टीप्लाई होगी, तो ये बन जाएगा forty five minus twelve b, देखो ध्यान से, is equal to right side का जो न्यूमरेटर है वो सेवन से मल्टीप्लाई होगा, तो ये हो जाएगा फोर्टीन बी माइनस सेवन। अब हम क्या करेंगे, माइनस ट्वेल्व बी को यहीं पर रखेंगे लेफ्ट साइड में, फोर्टीन बी को ट्रांसपोज कर लेंगे लेफ्ट में, तो माइनस फोर्टीन बी बन गया। राइट साइड में minus seven as it is रखा और फोर्टी फाइव को ट्रांसपोज करके माइनस फोर्टी फाइव बन गया। कहने का मतलब है वेरिएबल एक साइड में और कॉन्स्टेंट्स एक साइड में ले जाएंगे। तो ये बन गया सॉल्व होके minus twenty six b is equal to minus fifty two. तो बी की वैल्यू हो जाएगी minus fifty two upon minus twenty six, cancel करने से बी की वैल्यू टू मिल जाएगी, तो हमें वाई की वैल्यू क्या मिल गई, टू मिल गई। इसका मतलब जो हमारा रिक्वायर्ड पॉइंट था उसके coordinates x comma y थे, तो एक्स की वैल्यू ए थी that is six और वाई की वैल्यू बी थी that is to. तो हमारा जो रिक्वायर्ड पॉइंट निकल के आया वो हमारा सिक्स कॉमा टू यहाँ पर फाइंड आउट होता है। तो इस तरीके से हमने अपने कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पे अटेम्प्ट किया है और बाकी जो क्वेश्चंस हैं वो नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू कर लेंगे, क्योंकि लेक्चर थोड़ा बड़ा होने से मैंने देखा है कि बच्चे जो है वो उसको कंटिन्यूसली पूरा वॉच नहीं करते हैं, तो आप लोगों के अकॉर्डिंग हम उसको आपकी लिमिट के हिसाब से उसको सेट कर लेंगे। और जो भी प्रॉब्लम है आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए कि आपको ये प्रॉब्लम फेस हो रही है क्वेश्चंस के अंदर, या फिर जो भी आपको यहाँ पर इम्प्लीमेंट करना है, कोई ऐसी चीज़ जो आपके दिमाग में एक आइडिया हो जो हम इम्प्लीमेंट ना कर पा रहे हो, तो वो आप हमें दे सकते हैं, सो that कि बाकी लोगों को भी फायदा हो। So student, that's all for today and be safe and study hard. Thank you, thank you very much.